हेलो फ्रेंड सोमेड किराप्टिंग में आपका स्वागत है आज इस वीडियो में मैं आपको पॉंचो बनाना बताऊंगी कैसे बनाते हैं यह पॉंचो में 11 से 12 यर्स बेवी कल्स के लिए बनाऊंगी इसके लिए मैंने 3 कलर्स की बूल ली है सेवन नमबर का मैंने क्रोश्या लिया है 4 mm का दिखिए सबसे पहले मैं इस कलर को लेती हूं परपल को और इस तरह से में रिंग बनाऊंगी यह मैंने रिंग बना ली है इस तरह से आई है यह रिंग बनकर रिंग बनाने के बाद इसमें मैं थ्री की चेन बनाऊंगी रिंग में बन टू और यह थ्री यह मैंने थ्री की चेन बना ली है अब थ्री की चेन बनाने के बाद मैं इसमें डबल क्रोशिय डालूंगी देखें, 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 देखें ये मैंने थी डबल करोशिया डाल दिये हैं देखे फिर मैं टूकी चेन बनाओंगी और फिर से थी डबल करोशिया डालोंगी फिर टोकी पी चेन बनाओंगी यह मैंने टोकी चेन बना ली है और थिरी डबल क्रोशिय डालूँगी वान टो और यह थिरी देखिए फिर से में टोकी चेन बनाओंगी और देखिए यहां पर सिलिप स्टिच लेते हुए जॉइन कर दोंगी यहां पर जॉइन करना है इसको जोड़ देना है इस तरह से मैंने इसको जॉइन कर दिया है सिलिप स्टिच लेते हुए आगे को बढ़ाना है इस तरह से आगे को बढ़ाना है देखिए देखिए रिंगों में टाइट कर दूंगी इस तरह से इस रिंगों मैंने टाइट कर दिया इस तरह से यह फ्लॉवर बनता हुआ रहा है इसक्वेर फ्लॉवर अब देखिए मैं इस धागे को यही पर कट कर देती हूं इसको मैंने अब कट कर दिया है अब देखिए मैं इसमें दूसरा कर लगाती हूं इस तरह से लगाना है दूसरा कर को इस तरह से लगाना है वन टो और यह थ्री देखिए यह मैंने थ्री की चेन बनाने है अब थ्री की चेन बनाने के बाद डबल क्रोशे डालूंगे लगाने के बनाने के बनाने हैए वन डबल क्रोशे और तू डबल क्रोशे डेखिए जेन को मिला कर हो गई है यह थ्री तोकी चे और फिर से थिरी डबल क्रोशिया थिरी डबल क्रोशिया तोटल हो गए है ये शिक्स डबल क्रोशिया फिर वन चे लेना है और फिर से शिक्स डबल क्रोशिया डालना है टो थिरी डबल क्रोशिया फिर टोकी चेन वन और एक ये टो और थिरी डबल क्रोशिया देखें ये हो गए है शिक्स डबल क्रोशिया फिर वन चे लेना है और फिर से यहां पर शिक्स डबल क्रोशिया डालना है बज्जे लेना है और दालना है शिक्स डबल क्रोशिया देखिए फ्लॉवर बना रही हूं मैं यह मैंने सिक्स डबल क्रोशिया डाल दिये हैं देखिए वन चेन लेना है और देखिए इसको स्लिप स्टिच लेते वे यहां पर जॉइन कर देना जॉइन कर देना है तो इस तरह से जॉइन करना है इसको मैंने जॉइन कर दिया देखिए अब देखिए सिलिप स्टिच लेते हुए आगे को बढ़ाना इस तरह से जॉइन कर देखिए आगे को मैं कट कर देती हूं कर दिया है इस तरह से फ्लावर बन गया है यह स्क्वेर देखिए और भी मैंने यह बना लिये हैं फ्लावर अब देखिए इनको मैं आपस में जोड़ूंगी इस तरह से जोड़ना है वह देखिए इसमें ग्रेकलर लगाना है यह बनानी है देखिए इसमें इस तरह से मैंने यह बना लिए देखिए अब मैं पॉंचो का नेग बनाती हूँ और आपस में इनको स्कैर को जोड़ देती हूँ तो जोड़ना है इस तरह से जोड़ना है नेग बनाना है पॉंचो का तो मैं अब जोड़ती हूँ स्कैर इस तरह से जोनना है इस तरह से जोनना है तो तो और यह थी थी ढ़ंकी चैन को मिलाकर 10 डबल किरोशिया और देखिए वाले फ्लॉबर को जोड़ना है इस तरह से जोड़ना है प्लॉबर को आए देखिए इस तरह से मैंने इसको डाल दिया है अब थिरी डबल ग्रोशिय डालना है इस तरह से मैंने इसको जोड़ दिया है जोड़ दिया है फ्रावर को बंचे लेना है और फिर से इसमें जोड़ना है जोड़ना है इसमें अब थिर डबल क्रोशिया फिर बंचे फिर इस तरह से सीग्ल क्रोशिय दिया है इसमें इसमें यहां पर डालना है सिक्स डबल क्रोशिया पंचे सिंकल क्रोशिय इस तरह से बुनना है टू और ये थिरे इस तरह से मैंने इसको स्क्वेर को जोड दिया है फ्लॉबर को जोड दिया है गला बनाने के लिए मैं जोड रही है उनको रॉंचो का गला बन रहा है चेन फिर बन चेन देखे टू और ये थिरी फिर बन चेन अब देखे और स्क्वेर इस में जोड देना है एक और इस तरह से जोइन करना इसको दूसरे स्क्वेर को देखे तीसरे स्क्वेर में इसमें जोड रही हूं फिर बन चेन इसमें सिंगल क्रोशे लिना है यहां पर थिरी डबल क्रोशे तो और यह थिरी फिर बन चेन यहां पर ले रहा है सिंगल क्रोशे पुन ना है और यह थिरी फिर बन चेन यहां पर इसमें डाल कर यह जोइन करना है यहां पर बन चेन उर अधिर अधिरी फिर बन चेन तो और यह थिरी डबल क्रोशे फिर बंचेन अब देखें मैं इसको जॉइन कर देती हूँ सिली पिस्टिच लेते हुए इसको जॉइन करना है इसको मैंने जोड दिया है इसको धारी को मैं कट कर देती हूँ मैंने यह थ्री फ्लॉबर जोड दिये हैं थ्री स्क्वेर गला बनाने के लिए इस तरह से बने गए यह गला देखें इस तरह से इस बने गला इसी तरह से सारे फ्लॉबर जोड ने है वन टूब और यह थ्री थ्री की चैन और डबल क्रोशिया फिर फिर वन चैन और देखें इसको जोड देना है यहां पर इसमें वन चैन लेने के बाद इस तरह से सिंगल क्रोशिय लेके जोड़ना है यहां पर डालना है थ्री डबल क्रोशिया टूब और यह थ्री फिर बन चैन और यहां पर सिंगल क्रोशिय इस तरह से और फिर यहां पर थ्री डबल क्रोशिया 2, 3, 1 chain, याबर, single crochet, याबर, 6 double crochet डालना है, जोइन करना है, याबर, 3 double crochet, फिर 1 chain, इसमें डालकर इस तरह से single crochet, जोइन करना है, और फिर से, 3 double crochet, 1 chain, 3 double crochet, इस तरह से ये, बी गला बनता हुआ रहा है, इसमें गला है, पिर 1 chain, फिर 1 chain, 3 double crochet, अब मैं दूसरे square जोड़ दे दी उसमें, अगल्चण, अगल्चश्ण, सटर्सजई जयन का 3 double crochet, 1 chain पर जोइन करना है जोइन करना है और फिर से देखे मैंने इसको जोइन कर दिया है यहाँ पर 3 double crochet total हो जाएंगे यह 6 double crochet 6 double crochet इस तरह से मैंने इसको जोइन कर दिया है 1 chain पर 3 double crochet जोइन कर देखे मैं इसको जोइन कर देती है उसलिए पिस्टिच लेते हुए इस तरह से मैंने इसको जोइन कर दिया है आपके बढ़ा दिया है इसलिए पिस्टिच लेते हुए मैं इसको कर देखे मैं इसको कर देखे मैं इस तरह से यह ने बंत हुआ रहा है पूंचो का देखे इस तरह से अब यह ने पूंचो का बन गया है मैंने इसमें 5 फ्लॉवर जोड दिये है अब दीके 5 फ्लॉवर में बैक में जोड़ोंगे वह फ्रेंट में आएंगे और 5 फ्लॉवर बैक में आएंगे गली मैं टैन फ्लॉवर में जोड़ोंगी और नीचे को फिर नीचे को भी जोड़ना है फाइब फ्लॉर और जोडने हैं बैक में तो और यह थिरी है थिरी की चेन और डबल कि रोशिया यह मैंने चेन को मिलाकर थिरी डबल क्रोशिया डाल दीए अब फिर बन चेन अब देखे में इसमें जोड़ना है यह इस तरह से जोड़ना तो और यह थिरी है फिर बन चेन फिर से इस तरह से च्वाइन करना है जोड़ना है इसी तरह से सारे फ्लॉवर को जोड़ना है थिरी डबल क्रोशिया बन चेन इसमें डाल कर इस तरह सिंगल क्रोशिया लेना है और फिर से थिरी डबल क्रोशिया क्रोशिया आड़िस क्लाल कररें बन चेन फिर फिर बन चेन जिना हमस् Southwest महीं पेटो जोड़ना है इसमें तो बन बन लिए सवाइन कर आप पेज़ जोब़ना है इसी तरह से सारे फ्लॉंपर को जोड़ना है तेके मैं इसको सिलिपिस्टिस लेते हुए जोईन कर दूंगे यहां पर जोईन कर देना है तो इसमें इस तरह से मैं जोईन करूंगे इसटरे समरी स्मिफला कर जोटी है तो इस तरह समरी स्मिफला कर जोटी है तो इसमें जोटी है इस तरह से आए गए गला, अभी देखिए इसमें थ्री फ्लावर और जोडने हैं, फिर ये नेट बन जाएगा, गला बन जाएगा फिर और जोडने हैं, तो जोड़ते हैं फ्लावर को, अब मैं यहां पास स्लिप स्टिच लेते हुए जाइन कर दोंगे, यहां पर इस तरह से जाइन करना है, जोइन कर दिया है, इस तरह से नेट आ रहा है, बनता हुआ, अब देखिए, मैं इधर से आप टू फ्लावर और लगाऊंगे, इसमें फिर नेट कम्पलीट हो जाएगा, अब देखिए, मैं इसको जॉइन कर देती हूँ, यहां से जॉइन करना है, फजया है, इसमें कर देती है, यहां से प्रिए से थिरी डबल क्रोशियर टू प्री थिरी बन चैन तरह से सिंगल क्रोशियर थिरी डबल क्रोशियर फिर बन चैन देखिए यहां पर जॉइन कर दीना इसको तरना इसमें वन टू थिरी डबल क्रोशियर बन चैन और थिरी डबल क्रोशियर तरह से मैं इसको जॉइन कर दोंगी इस तरह से मैं इसको जॉइन कर देती हैं अब यहां पर जोड़ दिया है इसको अब यहां पर एक और फ्लॉवर जोड़ना है फिर यहने कंप्लीट हो जाएं तो मैं जोड़ती है उसको बुंते हुए जोड़ना हुए वन टू और यह थिरी थिरी की चैन और टू डबल क्रोशियर वन जेन अब तक हम इसको जोएं कर देती हुए इसको जोएं कर देना है इस वन जेन हो इसको जोएं कर देना है तरी डबल क्रोशिय, टो और ये थिरी, बन चेन और इसी तरह से सिनल क्रोशिय डालना है और यहाँ पर डालना है वन, टो, थिरी, फिर वन की चेन, जोइन कर देना इसको इसी तरह से जोड देना टो, पर ये थिरी, देखें, इस तरह से जोड रहा है और टो, फिर वन चेन और तरह से लेविए, फिर वन चेन, गुट तरह से में रूद तिरी डबल क्रोशिय, पर वन की आप देखें, पर थिरि डबल क्रोशिय, तरह से साथिता है कि इस वाले को नीचे वाले को जोईन करना है इस वाले किस तरह से मैंने जोईन कर दिया है अब थ्री डबल क्रोशिया लेन चैन इस तरह से सिंगल क्रोशिय लेना है थ्री डबल क्रोशिया वन चैन इस तरह से सिंगल क्रोशिया और फेस में डालना है सिक्स डबल क्रोशिया अटेश करते हुए सिक्स डबल क्रोशिया डालना है वाल चैन इस तरह से तो तो पुरिए थ्री डबल क्रोशिया वन चैन इस तरह से मैं इसको जॉइन कर देती हूं सिलिप स्टिच लेते विए यहां पर आम में जॉइन कर देती हूं इस तरह से मैंने इसको जॉइन कर दिया है करें इस तरह वह जॉइन कर दिता है इस तरह से गला हागा आए क्पल कर शीखे दी आगी कमें अंदर कर देती हूं पक्र आप है आप अ कि इस तरह से ये ने कब बन गया है कि मैंने इसमें फ्लॉबर आप ये जोड दिये है स्क्वाइर अब देखिए मैं नीचे को इस तरह से जोड़ूंगी कि इसमें जोड़ना है जोईन करना है जोईन करना है मैंने इसमें जोईन कर दिया है स्क्वाइर को अब इसमें मैं थ्री डबल क्रोश्य डालूंगी इसको जोईन करना है जोईन करना है इस तरह से यहां पर जोईन करना है इस तरह से मैं यह स्क्वाइर जोड़ रही हूंगी इस तरह से मैं यह स्क्वाइर जोड़ रही हूंगी स्क्वाइर जोड़ने है इसी तरह से यह मैंने थ्री डबल क्रोश्य डाल दिये हैं फिर बंचेन लेना है और देखिए इसमें मैं एक और स्क्वाइर जोड़ देती हूं यह फ्लावर जोड़ना है इस तरह से इसको जोईन करना है देखिए यह फ्लावर मैंने जोड़ दिया है यह फ्लावर मैंने जोड़ दिया है इस तरह से यह फ्लावर मैंने यह फ्लावर भी इसमें जोड़ दिया है तरह से आरा है यह यहां पर भी पंचेन और थी डबल ग्रोशिया टूट और यह फ्लावर दिया फिर बंचेन देखिए मैं इसको जोईन कर देती हूं इसलिए पे स्टिच लेते हुए इस तरह से मैंने इसको जोईन कर दिया है इस तरह से यह फ्लावर जोड़ गया है दोनों फ्लावर मैंने जोड़ दिये इसमें इसी तरह से सारे फ्लावर जोड़ने हैं जोड़ जोड़ मैंने हैं छोनों जोड़ जोड़ देखिए झाल आयोड़ जोड़़ प्लावर जोड़ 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 मैंने हैं झाल झाल